Science 2, 10th standard, 7th chapter, Introduction to Microbiology. Now, microbiology is a field of science which deals with the study of microorganism. Microbiology science की वो शाख है, ठीक है, वो ब्रांच है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की पढ़ाई के बाद से डील करता है। देखो, माइक्रो मतलब स्मॉल ऑर्गेनिज्म, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो आँखों से, जो जनरली आँखों से दिखाई नहीं देते, उनको देखने के लिए microscope, compound microscope, electron microscope चाहिए, ठीक है, अदरवाइज उन्हें देखा नहीं जा सकता। बायो मतलब नेचर, तो Microbiology मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की स्टडी, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बायोलॉजी, ठीक है। It's a field of science और you can call it a field of biology which deals with the study of micro organism, ठीक है। यस, बायोलॉजी भी बोल सकते हैं, बायोलॉजी, या फिर आप बोल सकते हो फील्ड ऑफ साइंस या branch of science. It's a branch of science which deals with the study of micro organism. Micro मतलब छोटे, बहुत छोटे ऑर्गेनिज्म, माइक्रो साइज के ऑर्गेनिज्म, ठीक है। माइक्रो मतलब बहुत छोटा साइज होता है जो जनरली हम नॉर्मली आंखों से नहीं देख सकते। उन्हें देखने के लिए हमें लेंस भी नहीं, कंपाउंड माइक्रोस्कोप जैसी लेंस लगेगी, ठीक है। कंपाउंड माइक्रोस्कोप या इलेक्ट्रॉन माइक्रो माइक्रोस्कोप में देखा जा सकता है। नेक्स्ट, ये चैप्टर में हम लोग तीन टॉपिक पढ़ेंगे, Applied Microbiology, industrial Microbiology, product Microbiology. Applied मतलब Microbiology का क्या रोल है, हम लोग Microbiology को कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं और उससे क्या क्या टाइप के प्रोडक्ट बना सकते हैं। इंडस्ट्रीज़ में Microbiology कहाँ यूज़ होती है और उसके यूज़ से क्या क्या प्रोडक्ट्स बनते हैं, और फाइनली प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। So let's start. Which different microbes are useful to us? कौन से कौन से अलग अलग माइक्रोब्स हमारे लिए यूज़फुल है, ठीक है। देखो, बहुत सारे माइक्रोब्स हमारे लिए यूज़फुल है। इवन हमारे स्टमक में बहुत सारे बैक्टीरियाज होते हैं, बैक्टीरियाज आर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। और वो माइक्रोब्स मतलब वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो यूज़फुल हमारे स्टमक में जो यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो खाना पचाने में हमारी मदद करते हैं। खाना, फूड जो हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने में और बॉडी उसको एब्जॉर्ब करे, ठीक है। देखो, कभी-कभी लूज़ मोशन होने लगता है तो डॉक्टर एडवाइस करता है कि दही खाइए। डॉक्टर क्या एडवाइस करते हैं? Take curd, curd, C U R D, curd, दही। क्यों? क्योंकि दही से गुड बैक्टीरिया स्टमक में आएंगे और जो बैड बैक्टीरियाज है वो किल हो जाएंगे या आउट हो जाएंगे एक्सेट्रा, ठीक है। तो there are two types of micro organism, useful micro organism, harmful micro organism.
दो टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूज़फुल भी होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं। अगर हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे शरीर में चला गया तो वो हमें बीमार कर देगा, विल गेट इल, ठीक है, will get sick, all right. और यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमें हमारी बॉडी को ज़रूरी है, रिक्वायर्ड है। इसके अलावा माइक्रो ऑर्गेनिज्म से मदद से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद से दूध का दही बनाया जाता है, दूध से चीज़ बनाया जाता है, चीज़ पनीर बनाया जाता है, मिल्क से पनीर, मिल्क से चीज़, मिल्क से कर्ड, मिल्क से योगर्ट, एक्सेट्रा एक्सेट्रा चीज़ें बनाई जाती है with the help of useful micro organism. Which different product can be produce with the help of micro organism. Micro organism की मदद से क्या क्या प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो मैंने अभी नाम बता चुका हूँ, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. और भी है इसके अलावा, है तो मिल्क प्रोडक्ट का नाम दिया, दूसरी जगहों पर भी यूज़ होता है। सो, पहले देख लेते हैं Applied Microbiology क्या है, उसका डेफिनेशन क्या दिया है। Branch of biology in which study of enzyme related to some prokaryotes and eukaryote microbes, protein, applied genetic, molecular biology etcetera. ठीक है, ये ब्रांच है बायोलॉजी का, ये बायोलॉजी का ब्रांच है जिसमें किसकी पढ़ाई होती है, एंजाइम्स की। एंजाइम्स जो रिलेटेड है प्रोकैरियोट से और यूकैरियोट से। Prokaryotic, eukaryo prokaryotes incomplete cell, eukaryotes complete cell. Incomplete cell वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंप्लीट सेल। देखो सेल एक तो यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, तो प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट्स में यूनिसेल्यूलर, यूनिसेल्यूलर में भी कंप्लीट सेल ऑर्गेनल्स वाले होते हैं सर, कंप्लीट सेल ऑर्गेनल्स मतलब सेल के अंदर बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनकी सेल भी कंप्लीट नहीं होती, यानी सेल में न्यूक्लियस नहीं होगा, या सेल में राइजोबियम नहीं होगा, या सेल में गोल्जी बॉडी नहीं होगी, ठीक है, तो वो टाइप। ऑलराइट, तो ये मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ प्रीवियस चैप्टर में, आई होप आपने देखा है वीडियो। अगर आपने इसके पहले वाले चैप्टर का वीडियो नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। Next, enzyme related to, sorry, related to protein, applied genetic, ठीक है, प्रोटीन बॉडी में जो प्रोटीन्स होते हैं उसके बारे में, या कोई भी प्रोडक्ट में प्रोटीन, जैसे मिल्क में प्रोटीन होता है, ठीक है, आ, बहुत सारी चीज़ों में प्रोटीन रहता है, मिल्क में होता है, पोटैटो में होता है, और मीट में होता है, एग में होता है, ठीक है, etcetera. Next, applied genetic, applied genetics, देखो ये अप्लाइड जेनेटिक्स एक खुद ही एक फील्ड है जिसमें जीन्स में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ठीक है, यानी जेनेटिक इंजीनियरिंग की जाती है, जीन्स में अदला बदली की जाती है, ठीक है, और यूज़फुल से हार्मफुल से यूज़फुल प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं, ठीक है। अप्लाइड जेनेटिक्स। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, carbon dioxide, water molecules, etcetera etcetera, ऐसे बहुत सारे, ठीक है, प्रोटीन मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूलर जो मॉलिक्यूलर फॉर्म में होगा, ठीक है, जैसे कार्बोहाइड्रेट का molecules glucose C six H twelve O six, तो वो मॉलिक्यूल के लेवल पे जो बायोलॉजी होती है, ठीक है, ये सब कहाँ आता है, Applied Microbiology में।
is performed, ठीक है, स्टडी परफॉर्म की जाती है ये सब चीज़ों से, is called Applied Microbiology. इसे कहते हैं Applied Microbiology. तो यह is the definition. If someone asks you the definition, so ये डेफिनेशन हो गया, ठीक है, Applied Microbiology का पूरा डेफिनेशन है। This study is used for society and various product like food and medicines are produced on large scale with the help of microorganism. ठीक है, अब ये स्टडी कहाँ यूजफुल, ये स्टडी किसके लिए यूजफुल है? सोसाइटी के लिए। माइक-, Applied Microbiology सोसाइटी के लिए बहुत यूजफुल है। सोसाइटी के लिए मतलब for the welfare of human and animals, ठीक है, for the welfare of all, society में सब आ गया। And various product like food and medicine are produced on large scale with the help of microorganism. और माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद से बहुत सारे खाने पीने की चीज़ें और बहुत सारी दवाइयाँ भी बनती है। This is Applied Microbiology. Micro micro organism की मदद से बहुत सारे खाने पीने की चीज़ें, बहुत सारे खाने फूड बनते हैं और दवाइयाँ भी बनती हैं। आपने एंटीबायोटिक तो सुना ही होगा, इंसुलिन सुना होगा जो डायबिटीज़ पेशेंट में यूज़ करते हैं। तो आजकल इंसुलिन माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद से बनता है। इसके अलावा बहुत सारी दवाइयाँ भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद से बनती हैं, ठीक है। तो ये सब कहाँ यूज़ होता है? सोसाइटी के लिए। तो डेफिनेशन तो इतना आप ले सकते हो, ठीक है, और ये भी आप डेफिनेशन में इसका यूजेस भी डाल सकते हो, या यूज़ पूछा तो आप यूज़ ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट, अब आगे इंडस्ट्रियल Microbiology. इंडस्ट्रियल Microbiology यानी Microbiology का इंडस्ट्रीज में क्या रोल है, ठीक है। This science is related to commercial. Commercial मतलब बिजनेस, कमर्शियल मीन्स बिजनेस, पैसा कमाना, पैसा कमाना, ठीक है, बिजनेस। कमर्शियल वर्ड का मतलब होता है इकोनॉमी, यानी पैसा कमाना, ठीक है। सो दिस इंडस्ट्रियल Microbiology में क्या आता है? This science is related to commercial use of micro microbes in which various economic, social and environmental related process and product are included, ठीक है। ये क्या आ गया? बिजनेस, बिजनेस के बारे में आ गया। माइक्रोब्स का मदद से बिजनेस करना, माइक्रोब्स मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ऊपर बिजनेस करना, ठीक है। इसमें क्या क्या इंक्लूड होगा? इकोनॉमिक, इकोनॉमिक मतलब पैसा, ठीक है, income, expenditure etcetera, in economic. Social यानी सोसाइटी का welfare, economic welfare, social society के लिए, लोगों के लिए, एनवायरमेंटल और इवन एनवायरनमेंट को साफ शुद्ध करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ किया जाता है, ठीक है। वेस्ट को डीकम्पोज करने के लिए माइक्रोब्स को यूज़ किया जाता है, इसके लिए environmental related process and the product are included. इससे रिलेटेड जो भी कार्य है और इससे रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट मिलते हैं ये सब इसमें इंक्लूड होते हैं, ठीक है, इंडस्ट्रियल Microbiology में। Various microbial process useful for the purpose are carried out, और बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के प्रोसेस जो इसके लिए कारगर है, इस कार्य के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वो यूज़ होते हैं, ठीक है, मतलब वो प्रोसेस कराए जाते हैं, carried out. Next, industrial Microbiology का मेन फीचर्स क्या है? What are the main features of industrial Microbiology? Main features, उसके मेन फीचर्स क्या है, मतलब मेन फंक्शन क्या है, ठीक है, मेन फंक्शन क्या है, मेन फीचर क्या है। सो, दो मेन फीचर्स है। एक फर्स्ट वाला, various product with the help of fermentation process, example bread, cheese, wine, raw material for chemical, enzyme, nutrient, medicine etcetera. सबसे पहला Microbiology, इंडस्ट्रियल Microbiology में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यूज़ करके बहुत सारे फर्मेंटेशन के प्रोसेस किए जाते हैं, यानी बहुत माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद से फर्मेंटेशन करके, ठीक है, फूड प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, जैसे ब्रेड, चीज़ बनाया जाता है, फिर वाइन्स भी बनते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, ठीक है, वाइन्स, वाइन्स तो पता होगी आपको, शराब, ठीक है, दारू, शराब, जो बोलना आप बोल सकते हो। रॉ मटेरियल फॉर केमिकल्स, और केमिकल के लिए रॉ मटेरियल, एंजाइम के लिए रॉ मटेरियल, न्यूट्रिएंट के लिए रॉ मटेरियल, मेडिसिन के लिए रॉ मटेरियल, ठीक है। मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यूज़ करके फर्मेंटेशन नाम का प्रोसेस होता है। अब मैं आपको फर्मेंटेशन बताने के लिए समझा रहा हूँ। देखो फर्मेंटेशन, ब्रेड का जो आटा होता है, जिसको हम लोग मैदे का आटा कहते हैं, मेज़ जो भी है मैदे का आटा, ठीक है, उसके अंदर यीस्ट डाला जाता है ब्रेड बनाने के लिए। आटे के अंदर यीस्ट, यीस्ट नाम के Y E A S T, yeast, yeast नाम का माइक्रो ऑर्गेनिज्म डाला जाता है, जो रात भर, रात में डाला जाता है, मॉर्निंग तक मल्टीपल हो जाता है, ठीक है, और वो ब्रेड, उसकी वजह से ब्रेड स्पॉन्जी हो जाता है, मतलब वो उसको फर्मेंट कर देता है। इसके अलावा यीस्ट को इडली पेस्ट में भी डाला जाता है, इडली डोसे के पेस्ट में, जिसकी वजह से वो फर्मेंट होता है। फर्मेंट मतलब डीकम्पोज होता है एक हिसाब से, लेकिन वो उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो स्पॉन्जी फ्लफी हो जाता है, ब्रेड, केक एक्सेट्रा। इसके अलावा माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यूज़ करके मिल्क से चीज़ बनाते हैं, फिर वाइन्स बनाते हैं, वाइन्स, ठीक है, ग्रेप से, एप्पल से एप्पल वाइन होती है, ग्रेप वाइन्स होती है, वीट वाइन होती है, राइस वाइन होती है, बहुत सारी टाइप की वाइन होती है। तो राइस के जूस को फर्मेंट करके वाइन बनाते हैं, या एप्पल जूस को फर्मेंट करके वाइन बनाते हैं एक्सेट्रा। इसके अलावा रॉ मटेरियल मिलता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हेल्प से, केमिकल के लिए, एंजाइम्स के लिए, न्यूट्रिएंट, मेडिसिन एक्सेट्रा।
फर्स्ट मेन फीचर हो गया। सेकेंड मेन फीचर, देखो अगर आप वीडियो ध्यान से सुन रहे हो तो आपको स्पॉट पे बाहर होते जाएगा, आपको ये डेफिनेशन बाहर हो जाना चाहिए, ये भी बाहर होना चाहिए। बाहर मीन्स एक फिफ्टी परसेंट जितना हो जाना चाहिए। फिर इसके वीडियो के बाद आप अगर आप उसको पढ़ने बैठे हो तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। Use of microbes for garbage management and pollution control. इसके अलावा सेकेंड फीचर्स क्या है उसका? गार्बेज मैनेजमेंट। कचरा जो है, जो देखो दो टाइप का वेस्ट होता है, डिग्रेडेबल नॉन डिग्रेडेबल, ठीक है। प्लास्टिक नॉन डिग्रेडेबल वेस्ट है, वो सड़ता नहीं है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्लास्टिक को डिकम्पोज नहीं करते। लेकिन जो घरेलू कचरा होता है, जैसे कि वेजिटेबल्स के पीलिंग्स, हिंदी में वेजिटेबल के छिलका, जो मम्मी या कांदे का छिलका, आलू का छिलका, जो भी है, बनाना, बनाने का जो स्किन होता है, ऊपर कवरिंग, छिलका, पीलिंग कहते हैं, ठीक है, वो सब माइक्रो ऑर्गेनिज्म ईजिली डिकम्पोज कर देते हैं और उसकी मदद से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद से पॉल्यूशन कंट्रोल होगा, बहुत सारा पॉल्यूशन कंट्रोल किया जा सकता है। कुछ बैक्टीरिया तो ऐसे रहते हैं जो हार्मफुल केमिकल्स, जो नदी में केमिकल्स छोड़े जाते हैं, तो कुछ बैक्टीरिया वो भी एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ऐसे टाइप के बैक्टीरिया आते हैं, हम आगे पढ़ेंगे, तो पॉल्यूशन कंट्रोल में काम आता है। तो ये दो मेन फीचर्स है, ठीक है। इसकी वजह से इंडस्ट्रीज़ में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को पाला जाता है, पैदा किया जाता है, पाला जाता है, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कॉलोनी बढ़ाई जाती है, ठीक है, यूज़ करने के लिए। सो आगे देखते हैं चैप्टर में क्या है। We use the fermentation process while conversion of milk into yogurt. देखो फर्मेंटेशन कहाँ यूज़ होता है, और मिल्क से योगर्ट बनाने में। योगर्ट तो आपको पता है, ठीक है, योगर्ट थोड़ा सा दही की तरह होता है, दही से थोड़ा सा क्लोज, ठीक है, योगर्ट। वैसे तो योगर्ट मिलता भी है शॉप पर, अ, कोई भी केमिस्ट या जनरल स्टोर में भी आपको, मतलब जो भी है जनरल मीन्स जो खाने पीने वाले प्रोडक्ट मिलते हैं वहाँ। Which microbes are useful for this process? Question पूछा है मिल्क से योगर्ट बनाने में कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज़ होते हैं, तो आगे आंसर में है, ठीक है। प्रोडक्ट्स, Dairy products, ठीक है, डेयरी से निकलने वाले प्रोडक्ट। डेयरी मतलब देखो फर्स्ट है प्रोडक्ट्स में Dairy products, डेयरी मतलब milk and milk products, dairy means milk के प्रोडक्ट्स, ठीक है। मिल्क से क्या क्या बनता है? सिंस एंशिएंट डे, पहले के ज़माने से, पुराने दिनों से, milk is converted into various product for its preservation purpose. Milk को उसके अलग अलग प्रोडक्ट में चेंज कन्वर्ट किया जाता है। मिल्क से बहुत सारे प्रोडक्ट डिराइव किए जाते हैं पहले के ज़माने से, पहले से, आज नहीं, आज का नहीं है, पुराने ज़माने से, ताकि उसको लंबे वक्त तक प्रिजर्व, संभाला जाए, प्रिजर्व संभाल के रखा जाए। एग्जाम्पल, मिल्क से चीज़ बनाया जाता है, Butter मक्खन बनाया जाता है, क्रीम बनाया जाता है, कैफिर बनाया जाता है, ठीक है, योगर्ट एक्सेट्रा। कैफिर का मैं आपको इमेज आप साइड में देख सकते हो, अवेलेबल है। योगर्ट बनाया जाता है। मैं जितना हो सकता है इन सब चीज़ों का इमेज साइड में डाल रहा हूँ ताकि आपको देखे, क्योंकि कैफिर एक प्रोडक्ट है मिल्क का, सिर्फ मैं इतना ही बोल सकता हूँ अभी। थोड़ा स्वीट होता है टेस्ट में। नेक्स्ट, वाटर कंटेंट। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोडक्ट है जो मिल्क से बनते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं ना, अ, अ, बटर मिल्क बनता है, छाछ, अ, दही बनता है, दही कर्ड, लस्सी बनती है, ठीक है, एक्सेट्रा। बहुत सारे मिल्क के प्रोडक्ट बनते हैं। Water content and acidity of milk changes. इसमें क्या होता है, मिल्क में जो वाटर कंटेंट है और मिल्क की जो एसिडिटी है, एसिडिक वैल्यू वो चेंज हो जाता है। आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा पीएच वैल्यू, हर सब्सटेंस का पोटेंट वैल्यू होता है, ठीक है, यानी एसिडिक वैल्यू और बेसिक वैल्यू, 0 टू 7 एसिडिक और 7 टू 14 बेसिक, ठीक है, शायद आपने पढ़ा होगा या इसके आगे वाले चैप्टर में आएगा ये। एसिड बेस केमिस्ट्री चैप्टर होगा साइंस वन में, उसमें आएगा। नाइन्थ में एसिड बेस केमिस्ट्री में था, मुझे पता है अच्छे से, ठीक है। Next, so acidity of milk बदल जाती है और उसका वाटर कंटेंट चेंज हो जाता है, ठीक है। During formation of this product, product and texture, taste and flavour is improve, ठीक है। यहाँ एंड गलती से प्रिंट हुआ I think so. During formation of this product texture, जब ये सारी चीज़ें बनती है तो मिल्क, मिल्क से ही बनती है सारी चीज़ें, तो उसका टेक्सचर, टेक्सचर मतलब थिकनेस समझ लीजिए, मिल्क का गाढ़ापन बदल जाता है, टेक्सचर चेंज हो जाता है, टेस्ट भी बदल जाता है। जैसे बटर थोड़ा सा हल्का सा सॉल्टी होता है, ठीक है, सॉल्टी या फीका सा होता है, ठीक है। चीज़ आपको पता है टेस्ट, मिल्क से सब अलग टेस्ट करेंगे, ठीक है। सो उसका टेक्सचर, टेक्सचर मतलब, अ, उसका, अ, गाढ़ापन, ठीक है, गाढ़ापन मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। जैसे गाढ़ापन, मिल्क पतला होता है और चीज़ हार्ड होता है, बटर चीज़ से थोड़ा सॉफ्ट होता है, क्रीम बहुत सॉफ्ट होती है, तो सबका टेक्सचर है, टेस्ट और फ्लेवर। अब टेस्ट और फ्लेवर एक ही चीज़ है, ये सब इम्प्रूव हो जाती है, बढ़ जाती है। Next, this processes are performed on large scale with more skill. ये सारे प्रोसेसेस बड़े पैमाने पे किए जाते हैं और ज़्यादा स्किलफुली, कलाकारी के साथ, ठीक है। For production of most of milk product bacteria in milk itself are used. ये सारे ज़्यादातर मिल्क के प्रोडक्ट बनाने के लिए क्या होता है, मिल्क के अंदर जो नेचुरली बैक्टीरियाज होते हैं मिल्क के अंदर, देखो जब भी आप शॉप से या दुकान से या मिल्क शॉप से आप मिल्क लाते हो तो मम्मी पहले बॉईल करती है उसको, बॉइलिंग टेम्परेचर तक उसको बॉईल करती है। क्यों बॉईल किया जाता है मिल्क? क्योंकि उसमें जो भी बैक्टीरिया हो, यूज़फुल हार्मफुल सारे किल हो जाए, ठीक है। बॉइलिंग, बॉइलिंग टेम्परेचर यानी 100 डिग्री सेल्सियस तक मम्मी हंड्रेड डिग्री या जो भी मिल्क का जो भी बॉइलिंग पॉइंट है, मम्मी वहाँ तक मिल्क को हीट करती है ताकि बैक्टीरिया जो, ताकि मिल्क के अंदर के जो भी बैक्टीरियाज हो, मिल्क के अंदर जो भी नेचुरली ऑकरिंग बैक्टीरियाज हो वो किल्ड हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट, तो उस मिल्क के अंदर जो बैक्टीरियाज होता है उसको यूज़ किया जाता है, ठीक है, mostly. Only cheese is the product with, with the help, only cheese is produce with the help of fungi. सिर्फ चीज़ ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें बैक्टीरिया की जगह फंगी यूज़ किया जाता है, fungus. Next, basic process for production of yogurt, cheese, cream is same. Yogurt बनाने के लिए, चीज़ बनाने के लिए, क्रीम बनाने के लिए जो बेसिक प्रोसेस है, starting first stage, primary first level का प्रोसेस ये तीनों में सेम है, योगर्ट, चीज़, क्रीम, ठीक है। Milk is pasteurise at the beginning, क्या है वो? सबसे पहले मिल्क को पेस्चराइज किया जाता है, यानी बॉइलिंग डिग्री, बॉइलिंग टेम्परेचर तक। अब पेस्चराइजेशन मतलब हीट करना, ठीक है। मिल्क या जो भी मिल्क ही, यहाँ पे तो मिल्क के बारे में वी आर टॉकिंग। पेस्चराइजेशन मतलब मिल्क को हीट किया जाता है ताकि मिल्क के अंदर जो पैथोजेंस है यानी हार्मफुल बैक्टीरियाज है वो किल्ड हो जाए। पेस्चराइज मतलब हीट करना, ठीक है, माइल्ड हीट करना, हल्का सा गर्म करना, ताकि जो, अ, पहले से कुछ जो पैथोजेंस है, पैथोजेंस मतलब हार्मफुल बैक्टीरियाज, जर्म्स है मिल्क के अंदर, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो जर्म्स में, वो किल हो जाए। This is called pasteurisation. तो यहाँ पे लिखा है milk is pasteurise at the beginning to destroy unwanted microbes. Milk को पहले हीट किया जाता है, पेस्चराइज मतलब हीट करना, ताकि डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, किल कर दिया जाए, किसको? अनवांटेड माइक्रोब्स, ऐसे माइक्रोब्स जो नहीं चाहिए, मिल्क में नहीं होने चाहिए, यानी पैथोजेंस। पैथोजेंस हार्मफुल माइक्रोब्स को कहते हैं। It is then fermented with the help of lactobacilli, और फिर उसमें लैक्टोबैसिली डाला जाता है। This is bacteria. Lactobacilli bacteria है जिसको मिल्क में डाला जाता है फॉर फर्मेंटेशन, ठीक है। अब लैक्टोबैसिली क्या करेगा? In this process lactose sugar of milk is converted into lactic acid. Lactobacilli lactose sugar को लैक्टिक एसिड में, उसको लैक्टोज शुगर को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। देखो मैं घर पे बैठ के वीडियो बना रहा हूँ तो बीच में बेल का आवाज़ आता रहेगा, ठीक है, और मैं एडिट करूँगा तो बहुत टाइम चला जाता है वीडियो में, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली अपलोड करूँगा, थोड़ा बहुत बेल का आवाज़ बीच में सुनाई दे रहा है तो इग्नोर करो। अच्छा, ये प्रोसेस में होता क्या है फर्मेंटेशन में? फर्मेंटेशन में लैक्टोबैसिली ऐड किया गया मिल्क में। अब ये, ये इसको नाम आपको याद रखना है। मिल्क को फर्मेंट करने के लिए कौन सा बैक्टीरिया ऐड किया जाता है? लैक्टोबैसिली, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लैक्टोबैसिली जो मिल्क में लैक्टोज शुगर है उसको लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। And milk protein are coagulated, और जो मिल्क का प्रोटीन है वो गट्ठा बन जाते, गट्ठे।
जैसे पानी अलग हो जाता है समझ लीजिए, और कोएगुलेशन मतलब गट्ठे गट्ठे बन जाते हैं, ठीक है। आ, समझाने के लिए बोल रहा हूँ, आपने दूध का दही बनते हुए देखा है तो दही में कोएगुलेशन होता है, या आपने बल्ली देखी होगी, बल्ली भी बोलते हैं, मतलब कोएगुलेशन मतलब जमना, ठीक है। दूध फट फट फटता है बोलते हैं, दूध में बैक्टीरिया, दूध स्पॉइल हो जाता है तो कोएगुलेशन होता है, ठीक है। तो उससे बहुत सारे, देखो मिल्क से बहुत सारी मिठाइयाँ भी बनती है, ऑल राइट। और हम लोग Maharashtra में फेमस है वो मिल्क से बल्ली बनती है, बल्ली कॉल, ठीक है, एक्सेट्रा। बासनी भी बनती है, बहुत सारे मिल्क के प्रोडक्ट्स है। Basundi, they call it basundi, all right. Coagulate होता है मतलब जमता है, गट्ठा गट्ठे गट्ठे बन जाते हैं, जमता है, ठीक है। किसकी मदद से? With the help of lactic acid. Lactose sugar lactic acid में कन्वर्ट होता है, लैक्टिक एसिड की वजह से प्रोटीन कोएगुलेट हो जाता है, ठीक है, जमने लगता है। सिंपल मैं बोल रहा हूँ जम। Beside compound with taste and flavour are also formed. इसके अलावा कुछ और कंपाउंड भी बनते हैं मिल्क में जो अलग सा टेस्ट और फ्लेवर वाले होते हैं, अलग सा टेस्ट स्वाद और अलग सा स्वाद, फ्लेवर, फ्लेवर में दोनों आ गया, स्वाद और सुगंध, ठीक है, स्वाद और सुगंध फ्लेवर वाले होते हैं, ठीक है। Example diacetyl has the flavour of butter. Example का एग्जाम्पल है डायसिटाइल फॉर्म होता है जिसका फ्लेवर है Butter की तरह, Butter का फ्लेवर सबको पता है तो डायसिटाइल फॉर्म होता है। So first page is completed, next second page. Second, second milk product है yogurt product. Yogurt is a milk product produced with the help of lactobacilli. Yogurt milk का प्रोडक्ट है, यानी मिल्क से बनने वाला प्रोडक्ट है, ठीक है, जो किससे प्रोड्यूस होता है, कौन से बैक्टीरिया से? लैक्टोबैसिली। इसको इनॉक्यूलेंट भी कहते हैं। इनॉक्यूलेंट मतलब बैक्टीरिया डाला जाता है ताकि, हाँ, मतलब मिल्क में बैक्टीरिया डाला जाता है ताकि उसके अंदर जो हार्मफुल बैक्टीरिया है वो किल हो जाए। ऐसे प्रोडक्ट को इनॉक्यूलेंट कहते हैं। For maintaining the protein content, condense milk powder is milk with the mixed with the milk to for, to be fermented for industrial production of yogurt. Protein content को मेंटेन करने के लिए मिल्क प्रोडक्ट में क्या डाला जाता है? कंडेंस मिल्क पाउडर। जो मिल्क को फर्मेंट करना है उसमें कंडेंस मिल्क पाउडर ऐड करते हैं, ठीक है, और ताकि क्यों? For industrial production of yogurt, yogurt को इंडस्ट्रीज में बनाने के लिए, ठीक है, मिल्क पाउडर को मिल्क में ऐड करते हैं। जो मिल्क को फर्मेंट करना है उसमें मिल्क पाउडर ऐड करते हैं ताकि उसका प्रोटीन कंटेंट बना रहे, मेंटेन रहे। Milk is boiled, Milk is boiled and once it's cool to warm temperature, milk को उबाला जाता है और फिर उसको वार्म टेम्परेचर तक ठंडा किया जाता है। मिल्क को बॉईल किया जाता है और फिर वार्म टेम्परेचर तक कूल ठंडा किया जाता है और जब वो वार्म टेम्परेचर पे आ जाता है तो उसमें एक बैक्टीरिया डाला जाता है, बैक्टीरियल स्ट्रेन डाला जाता है, मतलब बैक्टीरिया का ग्रुप डाला जाता है, ठीक है। स्ट्रेन मतलब, अ, उसके अंदर से, उस प्रजाति में से एक दो टाइप डाले, ठीक है। तो बैक्टीरियल स्ट्रेन में से स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस नाम का बैक्टीरिया डाला जाता है और लैक्टोबैसिलस डेलब्रुकी, ये दो बैक्टीरिया ऐड किए जाते हैं, ठीक है। देखो योगर्ट बनाने के लिए क्या प्रोसेस है, पहले लैक्टोबैसिली डाल, योगर्ट बनाया जाता है लैक्टोबैसिली यानी बैक्टीरिया की मदद से, ठीक है। मतलब ये फर्स्ट ऐसी जनरल पॉइंट बताया। सेकेंड पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है, उसमें कंडेंस पाउडर डाला जाता है। जो मिल्क को फर्मेंट करना है उसमें प्रोटीन को मेंटेन करने के लिए कंडेंस मिल्क पाउडर ऐड करते हैं, यानी लिक्विड मिल्क में कंडेंस मिल्क पाउडर ऐड करते हैं, ठीक है, योगर्ट बनाने के लिए। फिर सेकेंड स्टेप में क्या डाला, सेकेंड स्टेप में क्या जाता है, उसको बॉईल किया जाता है और ठंडा होने के लिए रखा जाता है। जब वार्म हो जाता है, ठीक है, जब टेम्परेचर वार्म हो जाता है तो उसमें ये दो बैक्टीरिया ऐड किए जाते हैं, ये दो बैक्टीरियल स्ट्रेन से ये दो बैक्टीरिया ऐड किए जाते हैं। बैक्टीरियल ग्रुप्स बोलो या बैक्टीरियल चेन से ये दो बैक्टीरिया ऐड किए जाते हैं बैक्टीरिया की प्रजाति से। कौन सा दो? स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस और लैक्टोबैसिलस डेलब्रुकी, ठीक है, are added to it in one ratio one proportion. क्या प्रपोर्शन में डाला जाता है? One ratio one. Lactic acid is formed due to streptococcus that makes the protein to gel out, that gives dense contents, consistency to the yogurt. Streptococcus की वजह से लैक्टिक एसिड बनता है, ठीक है, और, और जो प्रोटीन है मिल्क का वो जेल बन जाता है, जेल आउट, जेल मतलब जेल की तरह, जेली की तरह जम जाता है और जिसकी वजह से उसको गाढ़ापन मिलता है, डेंस कंसिस्टेंसी मतलब डेंस टेक्सचर, डेंस मतलब घना, तो घना गाढ़ापन मिलता है योगर्ट को। Next, acetaldehyde like compounds are form due to lactobacilli. दो बैक्टीरिया डाले गए ना, एक स्ट्रेप्टोकोकस और एक लैक्टोबैसिली। तो लैक्टोबैसिली से क्या होता है, एसिटल्डिहाइड के कंपाउंड जैसा कुछ फॉर्म्ड होता है लैक्टोबैसिली से, that give characteristic taste to yogurt, जिससे योगर्ट को एक खास स्वाद मिलता है। Nowadays various fruit juice are mix with yogurt to impart different flavour. आज के टाइम पर अलग-अलग फ्रूट के जूस डाले जाते हैं योगर्ट में ताकि अलग-अलग फ्लेवर हो, जैसे strawberry yogurt, banana yogurt etcetera.
Shelf life of yogurt and its probiotic properties can be improve by pasteurization. और योगर्ट की जो लाइफ है, जैसे एक्सपायरी जो डेट है, जैसे एक साल में एक्सपायर होगा, छः महीने में एक्सपायर होगा, वो बढ़ाई जा सकती है, वो इम्प्रूव की जा सकती है पेस्चराइजेशन से, और उसकी प्रोबायोटिक प्रॉपर्टी भी पेस्चराइजेशन से बढ़ाई जा सकती है। प्रोबायोटिक क्या है नेक्स्ट पेज पे आएगा, तब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा what are Probiotics. तो यहाँ पे मैं खाली वर्ड बता रहा हूँ प्रोबायोटिक। नेक्स्ट पेज पे पूरा एक, अ, पूरे दो पैराग्राफ है प्रोबायोटिक पे, पूरा एक जैसे शॉर्ट नोट टाइप है, ठीक है। तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं योगर्ट बनता कैसे। योगर्ट लैक्टोबैसिली बैक्टीरिया की मदद से बनता है, ठीक है, उसको इनोक्यूलेंट भी कहते हैं। ऑलराइट, ये तो एक पॉइंट हुआ। फिर होता क्या है इसमें, योगर्ट को, योगर्ट में जो प्रोटीन कंटेंट है उसको मेंटेन रखने के लिए मिल्क पाउडर डाला जाता है। मिल्क के अंदर जो फर्मेंट करने वाला मिल्क है उसके अंदर मिल्क पाउडर डाला जाता है, ठीक है। इंडस्ट्रियल लेवल पे जो योगर्ट इंडस्ट्रियल लेवल पे बना, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में जो योगर्ट बनता है उसमें जो मिल्क है फर्मेंटेशन के लिए उसमें मिल्क पाउडर डाला जाता है ताकि उसका प्रोटीन कंटेंट मेंटेन रहे। फर्स्ट स्टेप। सेकेंड, उसको बॉईल किया जाता है, बॉइलिंग टेम्परेचर तक बॉईल किया जाता है और फिर वार्म और फिर ठंडा कर किया जाता है। जब वो वार्म टेम्परेचर पे पहुंचता है तो बैक्टीरियल स्ट्रेन से, बैक्टीरियल फैमिली से दो बैक्टीरिया डाले जाते हैं। यूज़फुल बैक्टीरिया से दो यूज़फुल बैक्टीरिया उसमें ऐड किए जाते हैं। एक का नाम, पूरा नाम है ये स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलिस। देखो इसकी भी बहुत सारे स्ट्रेप्टोकोकस में पचास मेंबर, मतलब अलग-अलग टाइप के बैक्टीरियाज पाए जाते हैं, तो ये उसमें से एक है स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलिस। और दूसरा बैक्टीरिया डाला जाता है लैक्टोबैसिलस डेलब्रूकी, ठीक है। ये दोनों बैक्टीरिया ऐड की जाती है। पूरा नाम है बैक्टीरिया का, शॉर्ट नाम सिर्फ स्ट्रेप्टोकोकस बोलेंगे, शॉर्ट नाम सिर्फ लैक्टोबैसिलस बोलेंगे, लेकिन पूरा नाम बोलना है। तो ये आपको बाहर करना है, ठीक है। कुछ ऐसे नाम हैं जिसको आपको फिंगर टिप पे बाहर करना है, चलते फिरते बोलते रहोगे, ठीक है, तो याद हो जाएगा। या किसी को मजाक में बोलोगे तो भी याद हो जाएगा, किसी का नाम रख दोगे, मेरा नहीं रखना, ठीक है, नहीं तो J. Sir का नाम रख देंगे स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस। आगे ये दोनों ऐड किए जाते हैं, ठीक है। क्या प्रपोर्शन में ऐड किए जाते हैं? फिफ्टी फिफ्टी, यानी one ratio one. All right, थोड़ा सा ब्लर हो गया camera, just a minute. All right, next, पता नहीं क्यों कैमरा ब्लर हो गया था ऑटोमेटिकली, सो अभी मैंने उसको बैलेंस किया है, ठीक है। तो I hope आपको, आपके पास टेक्स्ट बुक भी होगी वाई the during explanation, या आप थोड़ा बहुत एडजस्ट करके थोड़ा रीड करना पड़ेगा क्योंकि कैमरा ऑटोमेटिकली ब्लर हो गया।
Now it's fine, all right. आगे कौन क्या रेशियो में डाला जाएगा? 50-50, यानी 1 रेशियो 1 प्रोपोर्शन, 50-50, 50% ये 50% ये, ठीक है, यानी 1 ratio 1 proportion. Lactic acid is form due to strep. अब इसमें स्ट्रेप्टोकोकस की वजह से क्या होगा? लैक्टिक एसिड फॉर्म होगा। स्ट्रेप्टोकोकस की वजह से लैक्टिक एसिड फॉर्म होगा और जो मिल्क में प्रोटीन है वो जेल बन जाएगा, यानी गाढ़ा हो जाएगा, कोएगुलेट होगा। जेल बनना मतलब कोएगुलेट होना, ठीक है, जिससे उसको डेंस कंसिस्ट-, कंसिस्टेंसी मिलेगी, मतलब उसका टेक्सचर डेंस हो जाएगा, गाढ़ापन आएगा। डेंस कंसिस्टेंसी मतलब गाढ़ा हो जाएगा योगर्ट, एक हो गया। और जो लैक्टोबैसिली है उससे क्या होगा? एसिटल्डिहाइड जैसा कंपाउंड जैसा टेस्ट आएगा। Acetaldehyde like compound are form, acetaldehyde जैसे कंपाउंड फॉर्म हो जाएंगे उसमें ड्यू टू लैक्टोबैसिली, और इसकी वजह से अलग सा टेस्ट, एक खास टेस्ट मिलेगा योगर्ट को, एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट मिलेगा योगर्ट को। आजकल टेस्ट के लिए क्या किया जाता है? फ्रूट जूस डाले जाते हैं योगर्ट में, ठीक है, अलग-अलग फ्लेवर के, जैसे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का योगर्ट आता है, बनाना फ्लेवर का योगर्ट आता है, एक्सेट्रा। ऑल राइट। अच्छा, योगर्ट की लाइफ एक्सपेक्ट, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ाने के लिए, योगर्ट का जैसे एक्सपायरी डेट बढ़ाने के लिए और उसका प्रोबायोटिक प्रॉपर्टी को इम्प्रूव करने के लिए, यानी उसकी लाइफ बढ़ाने के लिए और उसका प्रोबायोटिक प्रॉपर्टी इम्प्रूव करने के लिए क्या करना चाहिए? पेस्चराइजेशन। पेस्चराइजेशन आपको पहले भी बता चुका हूँ, क्या हीट किया जाता है मिल्क को माइल्ड टेम्परेचर पे ताकि उसके अंदर जो पैथोजन है, हार्मफुल बैक्टीरिया से किल हो जाए। Next third is butter. Milk के प्रोडक्ट में थर्ड है butter. Two types of butter like sweet cream, दो टाइप के बटर्स मार्केट में बन के आते हैं। एक है स्वीट क्रीम Butter, मीठी क्रीम जैसा Butter, और एक है कल्चरल Butter, ठीक है, स्वीट क्रीम और कल्चरल, सॉल्टी Butter बोलते हैं ना, एक्सेट्रा। आप प्रोड्यूस ऑन लार्ज स्केल, दो टाइप के बटर्स ज़्यादातर बनते हैं, स्वीट क्रीम Butter और cultural. Microbes are use for production of cultural variety. Micro organism कहाँ यूज़ होते हैं? कल्चरल Butter बनाने की, ठीक है, इसमें बस इतना ही है। Next, cheese production. Cheese, cheese production, paneer और जो भी ये सब चीज़ कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, cheese. Next, cheese is produce on large scale for the abundantly available cow milk all over the world. पूरी दुनिया में गाय के दूध से ज़्यादातर चीज़ बनता है, ठीक है, बड़े पैमाने पर, large scale. First, chemical and microbiological test of milk का परफॉर्म। सबसे पहले दूध को टेस्ट किया जाता है। सबसे पहले मिल्क का केमिकल और माइक्रोबियल टेस्ट किया जाता है। थोड़ा मैंने जूम कर लिया है, तो सबसे पहले मिल्क को टेस्ट किया जाएगा, मिल्क को चेक किया जाएगा। तो मिल्क के ऊपर पहले केमिकल और माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट परफॉर्म किए जाएंगे, ठीक है। अगर वो मिल्क अच्छा है, मतलब आगे वो चीज़ बनाने के लिए बेहतर है, तो आगे उस पर क्या होगा, some colour and microbes like Lactobacillus lactis, Lactobacillus cremoris and Streptococcus thermophilus are mixed with milk, ठीक है। देखो याद रखो, योगर्ट बनाने के लिए कौन से बैक्टीरियाज यूज़ हुए थे, ठीक है, और अभी चीज़ बनाने के लिए कौन से बैक्टीरियाज यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। लैक्टोबैसिलियस क्रीमोरिस, स्ट्रेप्टोकोकस ये तो सेम है, थर्मोफिलस ये वाला सेम है, और एक है लैक्टोबैसिलस लैक्टिक्स, ये अलग है, वो लैक्टोबैसिलियस डेलब्रुकी था और ये लैक्टोबैसिलियस लैक्टिक्स है, ठीक है। आ मिक्स्ड विथ मिल्क, ये तीनों बैक्टीरिया को मिल्क से मिक्स किया जाता है। It imparts sourness of milk, जिसकी वजह से मिल्क क्या हो जाता है, सॉर टेस्ट का हो जाता है, सॉर, ठीक है। सॉर मतलब थोड़ा खारा, थोड़ा कड़वा खारा जैसा हो जाता है, सॉल्टी और कड़वापन आ जाता है हल्का सा, ठीक है, सॉर टेस्ट, खारापन समझ सकते हो आप। After this to impart the dense texture, इसकी पहले तो टेस्ट उसका सॉर हो जाता है और उसका डेंस टेक्सचर बनाने के लिए, यानी मिल्क को गाढ़ा, उसकी डेंसिटी के कंसिस्टेंसी, देखो टेक्सचर मतलब कंसिस्टेंसी ऊपर मैं बता चुका हूँ, उसको गाढ़ा करने के लिए उसमें से वाई वाई को निकाला जाता है, वे भी बोलते हैं इसको, वे प्रोटीन, वे प्रोटीन मतलब वाटर इन योगर्ट, ठीक है। देखो आप दही निकाल लो ऊपर से तो आप देखोगे उसमें कहीं पानी निकलता है। दही आप सपोज़ आपने एक बर्तन में दही जमाया है मम्मी ने, तो उसमें आप साइड से निकाल लोगे ना तो जो खाली सेक्शन है उसमें पानी निकलने लगता है, दैट इज़ वे, ठीक है। वे यानी water in yogurt need to be removed, गाढ़ा करने के लिए वे को निकाला जाता है, यानी जो वाटर रहता है योगर्ट में उसको निकाल दिया जाता है, तो उससे और गाढ़ापन आ जाता है उसमें। And enzymes renneted obtained from alimentary canal of the cattle was being traditionally used earlier. अब पहले पहले अभी आजकल नहीं होता है, पहले के ज़माने में, पहले के टाइम पर क्या किया जाता था, animals cow goat sheep etcetera उनके एलिमेंट्री कनाल में ये एंजाइम होता है रेनेट, काउ गोट एक्सेट्रा के एलिमेंट्री कनाल मतलब माउथ से लेके एनस तक जो भी ट्यूब है, माउथ है, उसके बाद इसोफेगस है, उसके बाद स्टमक है, उसके बाद इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सब एलिमेंट्री कनाल है। तो इसके अंदर से रेनेट नाम का एंजाइम निकाला जाता था, रेनेट, ठीक है। रेनेट नाम का एंजाइम एनिमल्स के, एनिमल कैटल्स के, कैटल्स मतलब काउ, काउ एक्सेट्रा के एलिमेंट्री कनाल से रेनेट नाम का एंजाइम निकाला जाता था और उसको मिल्क, उसको इसमें डाला जाता था, ठीक है। पहले, पहले ऐसा होता था, लेकिन अभी क्या होता है, however an enzyme protease obtained from fungi is used at present to produce vegetarian cheese. लेकिन अभी क्या किया जाता है, एनिमल के एलिमेंट्री कनाल से नहीं लिया जाता, बल्कि फंगस के मदद से, फंगस की मदद से एंजाइम प्रोटीज लिया जाता है, बनवाया जाता है। फंगस के थ्रू एंजाइम प्रोटीज प्रोड्यूस किया जाता है और वो उसकी मदद से चीज़ बनाते हैं। तो ये चीज़ वेजिटेरियन चीज़ रहती है, ये नॉन वेजिटेरियन चीज़ है क्योंकि इसको एनिमल्स के बॉडी से रेनेट नाम का एंजाइम ऐड करके बना है, और ये प्योर वेजिटेरियन चीज़ है। क्यों? क्योंकि ये एंजाइम्स फंगस से बनाया गया है और फंगस प्लांट है, ठीक है, नॉन ग्रीन प्लांट फंगस होते हैं, ठीक है। आगे, the whey is separated from yogurt which has some other uses. और जो वे, यहाँ पे जो वे सेपरेट किया गया ना, वे रिमूव किया गया है, वे प्रोटीन, इ-, इसको अलग किया जाता है योगर्ट से और इसका कुछ और ही यूज़ है, वे को कोई और जगह पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। Then process of production of cheese is started through steps like cutting. और फिर यहाँ से वे निकालने के बाद, ये जो वे प्रोटीन है, वे, वे करके जो वाटर है योगर्ट में, उसको निकालने के बाद फिर योगर्ट पे अलग-अलग प्रोसेस किया जाता है, यानी चीज़, ठीक है। यहाँ से चीज़ का बनाने का काम शुरू, यहाँ तक योगर्ट था वो, ठीक है, वाटर निकाले और अब वो चीज़ बन रहा है, ठीक है। अब उसको क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले क्या करते हैं, कटिंग करते हैं। Started through steps like cutting the solid yogurt. पहले जो योगर्ट सॉलिड रहता है उसको छोटे-छोटे पीस में कटिंग करते हैं, ठीक है। फिर उसको वॉश करते हैं, फिर उसको रगड़ते हैं, फिर उसमें सॉल्ट ऐड करते हैं। And mixing of essential microbes, फिर उसमें ज़-, ज़रूरी माइक्रोब्स डालते हैं, पिगमेंट्स डालते हैं, पिगमेंट्स यानी कलर, ठीक है, एंड फ्लेवर, और उसमें टेस्ट डालते हैं, ठीक है। देखो यहाँ तक योगर्ट सेम प्रोसेस से बनता है। अभी जो था योगर्ट था, योगर्ट से वाई प्रोटीन निकाले और सॉलिड योगर्ट को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटे, उसको धोए, उसको रगड़े, उसमें नमक डाले, ठीक है, और उसमें जो भी एसेंशियल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो डाले, फिर पिगमेंट्स डाले, ठीक है, पिगमेंट्स, पिगमेंट्स यानी कलर, ठीक है, कलर डाले, एडिबल कलर, खाने वाले जो कलर्स आते हैं, ठीक है, उसको कलर देने के लिए, और फ्लेवर्स डाले गए, ठीक है। Then cheese is pressed and cut into pieces and stored for ripening. और फिर जो बनता है वो चीज़ रहता है, उसको दबा, मतलब ये होने के बाद उसको प्रेस किया जाता है, ज़ोर से दबाया जाता है और चीज़ बनता है, ठीक है। फिर ये चीज़ को बहुत लंबे कुछ समय के लिए रख दिया जाता है पकने के लिए।
Cheese is pressed and cut into pieces, उसको छोटे छोटे पीस में, मतलब उसको पीस में काटा जाता है, स्मॉल पीसेस नहीं है, खाली पीस में काटा जाता है और स्टोर कर दिया जाता है पकने के लिए, मतलब रख दिया जाता है राइपनिंग के लिए, पकने के लिए, ठीक है। आई होप समझा। What different type of cheese are used in western food like pizza, burger, sandwich etcetera. ये सबको खाने पसंद है और मालूम है, ठीक है। अब इसमें कौन से कौन से वेस्टर्न, मतलब इसमें कौन से कौन से टाइप के चीज़ के भी बहुत सारे टाइप आते हैं, ठीक है। तो वेस्टर्न फूड जो है पिज़्ज़ा, बर्गर, सैंडविच, उसमें कौन से चीज़ यूज़ होते हैं? तो आंसर यहाँ पर है येलो बॉक्स में, हम लोग पढ़ेंगे बाद में, या आप भी देख लेते हैं। Freshly prepared cheese is always soft, cottage cheese, cream cheese, mozzarella cheese, ठीक है। अब ये आंसर हम लोग ये बाद में देख लेंगे, ठीक है। और सेकेंड क्वेश्चन भी देख लेते हैं। अच्छा वही है, what are different type, what, what is the difference between those types of cheese. अच्छा चीज़ कौन से कौन से और उसमें डिफरेंस क्या है, तो दोनों का आंसर इधर है, ये रेड बॉक्स में, ठीक है। तो do you know during industrial production of milk products strict cleanliness and sterilization is essential as bacteria can attack by virus. देखो इंडस्ट्रीज़ में जो मिल्क के प्रोडक्ट्स बनते हैं वहाँ पे बहुत साफ सफाई रखी जाती है और स्टरलाइजेशन किया जाता है। स्टरलाइजेशन मतलब हीट के थ्रू हार्मफुल बैक्टीरियाज, वायरस को किल करना। क्यों क्यों स्टरलाइजेशन और क्लीनिनेस मेंटेन किया जाता है? क्योंकि जो यूज़फुल बैक्टीरिया है उसको वायरस अटैक कर देगा। वायरस यूज़फुल बैक्टीरिया को अटैक करके हार्मफुल बैक्टीरिया बना सकता है, ठीक है। Hence virus resistance varieties of bacteria are developed. और कैसे बैक्टीरिया आजकल बनाए जा रहे हैं जो वायरस को रेजिस्ट करे, जो वायरस को किल कर सके या अपने से दूर रख सके, ऐसे बैक्टीरियाज को डेवलप किया जा रहा है लैबोरेटरीज में, ठीक है। Recently used of mutant varieties of bacteria have been increased. और आजकल यही mutant varieties of bacteria, mutant variety, देखो नेचुरल बैक्टीरिया अलग होते हैं, म्यूटेंट वैरायटीज़ मतलब बैक्टीरिया के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन करके उसको वायरस रेजिस्टिव बैक्टीरिया बनाया गया, this is called mutant varieties, ठीक है। तो आजकल म्यूटेंट वैरायटीज़ ऑफ बैक्टीरिया ज़्यादातर यूज़ किए जा रहे हैं। Alright, artificially some strain are developed that will help to avoid unnecessary steps और मटीरियल्स। आर्टिफिशियल मतलब आर्टिफिशियल मेथड से, नेचुरल नहीं, आर्टिफिशियल मेथड से कुछ बैक्टीरिया के स्ट्रेन डेवलप किए जा रहे हैं जो चीज़ बनाने में जो अननेसेसरी स्टेप्स है उसको करने की ज़रूरत ही नहीं और मटेरियल्स भी बचता है, ठीक है, मटीरियल बचाने के लिए एक्सेट्रा। अननेसेसरी मटेरियल यूज़ ना हो और अननेसेसरी स्टेप्स ना लेना पड़े, इसके लिए आर्टिफिशियल बैक्टीरिया के स्ट्रेन डेवलप किए जा रहे हैं, ऑलराइट, लैब में।
Next, freshly prepared cheese is always soft. अब यहाँ पे टाइप ऑफ चीज़ जो ऊपर क्वेश्चन पूछा ना, चीज़ के टाइप क्या है, तो कॉटेज चीज़ है, क्रीम चीज़ है, मोजरेला चीज़ है, एक्सेट्रा, ठीक है। अब जो फ्रेश रहती है, जो ताज़ी बनी हुई चीज़ रहती है, वो हमेशा सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट, एकदम सॉफ्ट रहेगी, और उसको कॉटेज चीज़ भी कहते हैं, क्रीम चीज़ भी कहते हैं, मोजरेला चीज़ भी कहते हैं, ठीक है। On storing for 3 to 12 months semi hard cheddar cheese is form. Cedar, cheddar, cheddar, ठीक है, चेडार, चेडार, ठीक है। 3 से 12 महीने तक रखने पर सेमी हार्ड यानी थोड़ी कड़क टाइप की चेडार चीज़ बनती है, ठीक है, इस form. Whereas after ripening for 12 to 18 months, इसके अलावा 12 से 18 महीने तक पकने पर हार्ड, स्ट्रॉन्ग, कड़क चीज़ बनती है, जिसका नाम है परमेसन चीज़ इज फॉर्म्ड, ठीक है। आई होप समझा आपको। We are on page number 78। मैं आपको लाइन टू लाइन समझा रहा हूँ, इसके लिए वीडियो लेंदी बन रहे हैं। I hope you all are not minding, ठीक है। देखो कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर थोड़ा शॉर्ट में बताओ, शॉर्ट में बताऊंगा तो डिटेल नहीं मिलेगा, और आजकल तो they are taking और school teachers are taking oral, oral में इसमें कहीं से भी ब्लैंक्स पूछ रहे हैं, तो अगर मैं शॉर्ट में बता दिया स्टोरी तो आपका वो छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव्स कवर्स नहीं हो, कवर नहीं होंगे, बाकी इज अप टू यू, ठीक है। नेक्स्ट Probiotics. फिर भी आखिर किसको मेरा वीडियो स्लो लग रहा है तो प्लेबैक स्पीड बढ़ा सकते हैं गूगल में, ए यूट्यूब में प्लेबैक स्पीड का ऑप्शन है, आप स्पीड बढ़ा सकते हो, स्लो कर सकते हो, फास्ट लग रहा है तो स्लो कर सकते हो। तो मैंने कहा था प्रोबायोटिक, तो पेज नंबर 79 पे इट्स अबाउट प्रोबायोटिक। देखो प्रोबायोटिक ऐसे सब्सटेंस को कहते हैं जो बॉडी में डाला जाता है जिससे बॉडी की बीमारी से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है, ठीक है। बीमार होने के बाद ठीक होने के लिए नहीं, बीमार होने से पहले, मतलब अगर आपके बॉडी बीमार होने से पहले नहीं, सॉरी, आप बीमार नहीं होंगे अगर आप प्रोबायोटिक ले रहे हैं। प्रो मतलब पहले, ठीक है, प्रीबायोटिक, प्रोबायोटिक, अगर आप प्रोबायोटिक ले रहे हैं, ठीक है, तो आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाएगा। तो इनकेस सपोज अगर कहीं से बैक्टीरिया या वायरस आपकी बॉडी में एंटर होता है तो ये प्रोबायोटिक उसको किल कर देगा। आई होप समझा आपको व्हाट इज़ प्रोबायोटिक। इधर डेफिनेशन होगा, मैं आपको एक्सप्लेनेशन में मार्क करके दूंगा, शायद फर्स्ट में ही हो, देखते क्या है। This are also milk product. Probiotic भी क्या है, मिल्क का ही प्रोडक्ट है, बट कंटेन एक्टिव बैक्टीरिया, लेकिन इसमें जीवित बैक्टीरिया होते हैं। प्रोबायोटिक मिल्क प्रोडक्ट है लेकिन इसमें जीवित, जीवित एक्टिव बैक्टीरिया होते हैं, जैसे लैक्टोबैसिलस, एसिडोफिलस, लैक्टोबैसिलियस, केसी, फिर बीफिडो बैक्टीरियम बिफिडम एक्सेट्रा, ठीक है। This microbes maintain the balance of intestinal micro organism. ये जो भी माइक्रो, माइक्रोस्कोप है ये हमारे इंटेस्टाइन, हमारा जो इंटेस्टाइन है, स्टमक के बाद जो स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, उसमें बैक्टीरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म का बैलेंस मेंटेन करता है, उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म का बैलेंस मेंटेन करता है। कैसे, कैसे मेंटेन करता है देखो, that is increase the population of microbes helping the digestion and decrease the population of harmful microbes. कैसे मेंटेन करता है? यूजफुल माइक्रोब्स का पॉपुलेशन बढ़ा देता है, हार्मफुल माइक्रोब्स का पॉपुलेशन घटा देता है। प्रोबायोटिक लेने की वजह से ये लाइव बैक्टीरियाज हमारे इंटेस्टाइन में जाते हैं, जिसकी वजह से यूजफुल माइक्रोब्स जो हेल्प करते हैं डाइजेशन में, उनका पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाता है और हार्मफुल माइक्रोब्स, ठीक है, उनका पॉपुलेशन डिक्रीज हो जाता है। हार्मफुल माइक्रोब्स का नाम यहाँ दिया है क्लॉस्ट्रीडियम, ठीक है। आगे probiotic products are available in various form. Probiotic products अलग-अलग फॉर्म में आते हैं, जैसे योगर्ट फॉर्म में आते हैं, केफिर फॉर्म में आते हैं, सॉरक्वाट में आते हैं। प्रोबायोटिक प्रोडक्ट अलग-अलग टाइप में आते हैं, मिल्क में, योगर्ट और केफिर में आते हैं, ठीक है। सॉरक्वाट में pickle of cabbage, cabbage, cabbage का अचार इसमें आते हैं, डार्क चॉकलेट में आते हैं, मीसो सूप में आते हैं, पिकल, पिकल मतलब अचार, ठीक है, oils, corn syrup, corn syrup, artificial sweetener, ठीक है, माइक्रो अलगे, आर्टिफिशियल स्वीटनर मतलब मीठा करने के लिए जो आर्टिफिशियल सब्सटेंस डाले जाते हैं, ये सब फॉर्म में प्रोबायोटिक अवेलेबल है, ठीक है। और इसमें ये दो मिल्क वाला है, ठीक है, योगर्ट और केफिर। नेक्स्ट माइक्रो अलगे में भी आते हैं। माइक्रो अलगे मतलब silk, sea, sea food like spirulina, chlorella, blue green algae etcetera, ठीक है, ये फॉर्म में भी अवेलेबल है। प्रोबायोटिक मतलब इंडस्ट्रीज में बनते हैं। थोड़ा सा जूम। नेक्स्ट देखो यहाँ प्रोबायोटिक का कुछ थोड़ा सा ये जब लाइव बैक्टीरिया का थोड़ा सा फोटो दिया है, सो जूम करके देखते हैं और क्लियर दिखेगा। Next, why does the probiotic have develop much important in recent days? आजकल प्रोबायोटिक का बहुत डिमांड है all over the world. Even India में भी योगर्ट नाम का प्रोबायोटिक आ चुका है मार्केट में। आपने वो, अ, लेडीज एक्ट्रेस है, her name is maybe Shilpa Shetty और जो भी है, शिल्पा, शिल्पा शेट्टी या उसकी बहन जो भी है, Shilpa Shetty I think so, उसका ऐड देखा होगा। She is giving a ad for probiotic.
योगर्ट नाम का। सो वाई द प्रोबायोटिक, आजकल प्रोबायोटिक इतना फेमस क्यों है, मतलब इतना इंपॉर्टेंस क्यों मिल रहा है प्रोबायोटिक को, क्यों? This product forms the colonies of useful microbes in alimentary canal and control other microbes and their metabolic activities, improve resistance and lower the ill effect of harmful substances formed during metabolic activities. ठीक है, देखो ये जो प्रोबायोटिक प्रोडक्ट है इससे यूजफुल माइक्रोब्स यानी यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कॉलोनी बनती है, कॉलोनी बढ़ती है, पॉपुलेशन बढ़ता है। ये प्रोडक्ट प्रोबायोटिक कॉलोनीज बनाते हैं यूजफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की। किधर बनाते हैं? हमारे एलिमेंट्री कनाल में। एलिमेंट्री कनाल मतलब लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, हमारे इंटेस्टाइन में। और एंड, एंड मतलब और कंट्रोल करते हैं माइक्रोब्स और दूसरे माइक्रोब्स को भी कंट्रोल करते हैं, एंड कंट्रोल अदर माइक्रोब्स यानी दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कंट्रोल करते हैं। एंड देयर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ और उनकी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को भी कंट्रोल करते हैं। इम्प्रूव रेजिस्टेंस और बॉडी का रेजिस्टेंस यानी बॉडी की बीमारी से लड़ने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। And lower the ill effect of harmful substance form during metabolic activities और बॉडी में जब भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है उसमें जो भी हार्मफुल सब्सटेंस बनते हैं उसके बुरे असर को, इल इफेक्ट बुरा असर, ख़त्म कर देते हैं या कम कर देते हैं। लोअर कम कर देते हैं, इल इफेक्ट बुरा असर हार्मफुल सब्सटेंस का, ठीक है, जो बनता है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के दौरान, during metabolic activities. Metabolic activities यानी बॉडी में जब खाना डाइजेस्ट होता है और इंटरसेल्यूलर रेस्पिरेशन होता है, जब सेल के अंदर फूड डाइजेस्ट होता है, ठीक है, जब आपने पढ़ा है ना इसके पहले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा है क्रेब्स साइकिल होता है बॉडी में जब, यानी ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है और एटीपी फॉर्म होता है, तो उसमें कुछ हार्मफुल सब्सटेंस भी बनते, बढ़-, बनते हैं, तो वो हार्मफुल सब्सटेंस के बुरे असर को, इल इफेक्ट को कम कर देता है प्रोबायोटिक। इसके लिए ये सब वजह है जिसकी वजह से आजकल प्रोबायोटिक बहुत डिमांड में है, यानी बहुत फेमस है या बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Next, useful microbes became inactive due to antibiotic, probiotic make them active. इसके अलावा जब हम एंटीबायोटिक खाते हैं, जब आप बीमार हो और डॉक्टर आपको दवाई देते हैं तो डॉक्टर, डॉक्टर्स उसमें एंटीबायोटिक ज़रूर देंगे। एंटीबायोटिक मतलब बॉडी में जर्म, बॉडी में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने वाली मेडिसिन। एंटीबायोटिक उसको कहते हैं जो बॉडी के अंदर हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, हार्मफुल क्या सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म किल हो जाएंगे या उनका ग्रोथ कम हो जाएगा, बढ़, बढ़ जाएगी, उनकी पॉपुलेशन कम हो जाएगी सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, ठीक है, हार्मफुल यूज़फुल सबकी। तो एंटीबायोटिक की वजह से जो हार्मफुल के साथ साथ यूज़फुल माइक्रोब्स भी कम हो जाते हैं, इनएक्टिव हो जाते हैं, ठीक है, तो प्रोबायोटिक उनको एक्टिव कर देता है।
एंटीबायोटिक खाने से यानी दवाई लेने से बीमारी से लड़ने की जो बॉडी में बैक्टीरिया जर्म्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने की दवाई एंटीबायोटिक, इसको खाने से बॉडी के अंदर हार्मफुल माइक्रोब्स तो इनएक्टिव होंगे, साथ साथ यूज़फुल माइक्रोब भी इनएक्टिव हो जाते हैं। तो प्रोबायोटिक की मदद से ये यूज़फुल माइक्रोब फिर से एक्टिव हो सकते हैं, हो जाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक इसका यूज़ है। तो ये सारे यूज़ है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक पूरा प्रोबायोटिक का यूज़ है। आप इसको तीन चार पॉइंट में डिवाइड करके लिख सकते हो, ठीक है। और प्रोबायोटिक क्या है मैं आपको बताया, ऐसा सब्सटेंस है जो हाँ बॉडी में बीमारी से लड़ने की क्षमता को बढ़ा देता है। प्रोबायोटिक का दो substance that kills, that lower the population of या decrease the population of harmful microbes and increase the population of useful microbes. Alright, यहाँ पर है ये सब, you all can easily find. Nowadays probiotic are used for treatment of diarrhea and treatment of poultry also. आजकल प्रोबायोटिक कहाँ यूज़ हो रहा है? डायरिया का इलाज करने में, लूज मोशन वॉमिटिंग जो रहता है ना, डायरिया बीमारी का नाम है जिसमें बहुत ज़्यादा लूज मोशन और एक्सेट्रा, ठीक है, उसके इलाज में प्रोबायोटिक यूज़ किया जा रहा है। और पोल्ट्री, पोल्ट्री फार्मिंग यानी जो, जो मुर्गी और जो भी बर्ड्स पालते हैं खाने के लिए मार्केट में जो बिकता है चिकन, चिकन और डक्स, देखो इंडिया में चिकन यूज़ होता है, ठीक है, बॉयलर, लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ में they eat goose, ducks etcetera, तो वो सब पोल्ट्री में आता है, ठीक है, क्विल एक्सेट्रा। तो पोल्ट्री के ट्रीटमेंट में यानी चिकन के भी इलाज में प्रोबायोटिक यूज़ किया जा रहा है आजकल, ठीक है। By this we have completed milk product. अगला प्रोडक्ट ब्रेड है जो मिल्क प्रोडक्ट नहीं है, यहाँ तक हमने कंप्लीट किया, ठीक है। पेज नंबर 79, 3 पेजेस हमारे कंप्लीट हुए विथ फिफ-, मे बी 50 मिनट्स क्रॉस हो गए, ठीक है। आई होप आपको वीडियो समझा यहाँ तक का। इसमें बहुत सारे आंसर्स है, एटलीस्ट मेरे हिसाब से मैंने 10-12 आंसर्स कवर किए हैं और यही चैप्टर का इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। इसके बाद ब्रेड है, विनेगर है, कैसा प्रोड्यूस होता है, बेवरेजेस है और माइक्रोबियल एंजाइम से आगे हम लोग देखते जाएंगे, ठीक है। और फाइनल ये पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, microbial pollution control. So I hope आपको इतना समझा, पेज नंबर 77, 78, 79। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करो, ठीक है, शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, लेकिन सबसे पहले शेयर करो, दूसरों तक पहुंचाओ, ठीक है। Let all get the benefit. Thank you.